Hello everyone, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है arrange the element N P O and S in the order of increasing first ionization enthalpy, increasing non-metallic character. देखो, पहले तो हम लोग को देखना है कि कौन कौन सा एलिमेंट लिया गया है। तो नाइट्रोजन है, फॉस्फोरस है, ऑक्सीजन है और सल्फर है। ये ग्रुप 15 का एलिमेंट है, ये ग्रुप 15 का एलिमेंट है और ये ग्रुप 16 का एलिमेंट है। ये सेकंड पीरियड का एलिमेंट है और ये थर्ड पीरियड का एलिमेंट है, ठीक है। इस तरह से ये एलिमेंट रहते हैं। अब देखो क्या है कि अब जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर लिखोगे नाइट्रोजन का, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात, ये one S two, two S two, two P three, ठीक है। उसी तरह फॉस्फोरस का लिखोगे फिफ्टीन का, फॉस्फोरस का तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P three, ठीक है। इस दोनों का एक जैसा होगा और ऑक्सीजन और सल्फर का एक जैसा होगा। ऑक्सीजन सल्फर का कैसा होगा? ऑक्सीजन सल्फर का देखेंगे तो ऑक्सीजन ओ एट का क्या होगा, one S two, two S two, two P four, और सल्फर का हो जाएगा one S two, two S two, two P six, three S two, three P four, ठीक है। तो यहाँ पे पी ऑर्बिटल में क्या होगा, यहाँ पे तीन ऑर्बिटल है और यहाँ पे चार है, तो तीन ऑर्बिटल कैसे रहेगा, P X, P Y, P Z, तो तीनों में एक एक इलेक्ट्रॉन रहेगा, मतलब कि हाफ फील्ड है, तो हाफ फील्ड स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन माना जाता है। और यहाँ पे अगर O का या S का देखोगे तो पी एक्स में एक इलेक्ट्रॉन, पी वाई में एक इलेक्ट्रॉन, पी जेड में एक इलेक्ट्रॉन, पहले क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि दोनों में चार चार इलेक्ट्रॉन है तो चौथा इलेक्ट्रॉन जो होगा वो पी एक्स में चला जाएगा। इस तरह से इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो अब देखो ज्यादा स्टेबल कौन, नाइट्रोजन है। अब हम लोग का फर्स्ट ionization enthalpy बताना है, तो फर्स्ट ionization enthalpy किसका ज्यादा होगा, तो हम लोग जानते हैं कि ऊपर से नीचे जाने पर, ग्रुप में ऊपर से नीचे जाने पर ionization enthalpy क्या होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है। डिक्रीज क्यों होता है, साइज बड़ा होने से ionization enthalpy डिक्रीज होता है। और लेफ्ट से राइट जाने पर ionization enthalpy क्या होता है, इंक्रीज होता है, ठीक है। ये पीरियड में होता है from left to right, from left to right, और ये टॉप से बॉटम जाने पे। तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में ज्यादा ionization enthalpy किसका होना चाहिए, चूंकि ये इंक्रीज होता है तो ऑक्सीजन का जाना ज्यादा होना चाहिए, नाइट्रोजन का कम होना चाहिए। और ऊपर से नीचे जाने पर नाइट्रोजन का ज्यादा होना चाहिए, फॉस्फोरस का कम होना चाहिए। तो नाइट्रोजन और फॉस्फोरस में नाइट्रोजन का ज्यादा है। अब ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में किसको ज्यादा माना जाएगा, तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में देखो होता क्या है, नाइट्रोजन क्या है, हाफ फील्ड है, तो ये स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन रखता है, और ऑक्सीजन जो है हाफ फील्ड नहीं है, इसमें एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन आसानी से रिमूव करता है, ठीक है।
एक इलेक्ट्रॉन आसानी से रिमूव करके ये भी स्टेबल फॉर्म में आना चाहता है। हाफ फील्ड होगा तो ये स्टेबल फॉर्म आना जाएगा। तो स्टेबल फॉर्म आने के लिए ये आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, जबकि इसको इलेक्ट्रॉन लूज करने के लिए ज्यादा एनर्जी का रिक्वायर पड़ता है क्योंकि ये हाफ फील्ड है। तो ठीक है, तो इसी वजह से नाइट्रोजन का ionization enthalpy क्या होता है, ज्यादा हो जाता है। तो नाइट्रोजन का ionization enthalpy सबसे अधिक हो जाएगा, फिर ऑक्सीजन का होगा, फिर हमारा फॉस्फोरस का होगा, और फॉस्फोरस सल्फर में किसका ज्यादा होगा, फॉस्फोरस का ज्यादा होगा। तो फॉस्फोरस सल्फर में फॉस्फोरस, क्योंकि फॉस्फोरस के साथ भी वही कंडीशन है ना, फॉस्फोरस क्या है, हाफ फील्ड है, और नाइट्रोजन सल्फर जो होता है हाफ फील्ड नहीं होता है। तो हमारा आ, ये इंक्रीजिंग फ्रॉम ionization enthalpy, ये तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में मैंने लिख दिया, इसी को उल्टा लिख लो। सबसे कम होगा सल्फर का, फिर फॉस्फोरस का, फिर ऑक्सीजन का, फिर नाइट्रोजन का। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट का आंसर हो गया। अब हम लोग सेकंड पे चलते हैं। सेकंड पे हम लोग को क्या पूछा गया, पूछा गया है इंक्रीजिंग non-metallic character, मतलब कि अगर लेफ्ट से राइट जाते हैं, लेफ्ट से राइट जाते हैं तो non-metallic character इंक्रीज होता है। ठीक है, non metallic character increases across the period, period में या non-metallic character इंक्रीज होता है while decreases down the group. Group में ऊपर से नीचे जाओगे तो डिक्रीज होगा। अब तो non-metallic character के हिसाब से देखोगे तो नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में ऑक्सीजन जो जो होता है ज्यादा नॉन मेटेलिक है, तो ऑक्सीजन ज्यादा नॉन मेटेलिक कैरेक्टर रखा है, सल्फर फॉस्फोरस से ज्यादा नॉन मेटेलिक कैरेक्टर रखा है, और नाइट्रोजन और फॉस्फोरस में नाइट्रोजन ज्यादा नॉन मेटेलिक कैरेक्टर रखा है। तो अब हम लोग को क्या करना है, अगर ध्यान से देखेंगे तो फॉस्फोरस सबसे कम मेटेलिक कैरेक्टर रखेगा, ठीक है, उसके बाद हमारा सल्फर हो जाएगा, उसके बाद फिर हमारा क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन हो जाएगा, फिर हमारा ऑक्सीजन हो जाएगा। इस तरह से हमारा सेकंड हो गया। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। That's all, thank you.